पवन खेरा जी ने जो बहुत अनुभव वाले व्यक्ति हैं, उन्होंने जो बातें कही है अपने अनुभव राहुल जी को क्यों नहीं बताया? आपने यहाँ पर तो बातें कह दी, लेकिन पार्लियामेंट के फ्लोर पर बाहर राफेल पर झूठ पर झूठ, एक नहीं अनेक बार कितना जवाब दें। अरुण जेटली जी ने एक घंटा से ज़्यादा समझाया, आपके समझ में नहीं आया। हिंदी में भी समझाया, निर्मला जी ने अंग्रेजी में भी समझाया। आप लोग जब राफेल पर अपने को सुप्रीम कोर्ट से ऊपर समझ, मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट से ऊपर समझ रहे हैं, आप संसद से ऊपर समझ रहे हैं। defence minister, फाइनेंस मिनिस्टर ने एक एक बात का जवाब दिया, आप लोगों के पास उन बातों का जवाब नहीं है जो यहाँ पर बात की जा रही है। पहले मैं राफेल पे आता हूँ, फिर HAL पे आता हूँ। राफेल पर एक नहीं अनेक बार कहा कि जो हमने विमान खरीदा वो देश आज तक के दर्शक सुन लें, कांग्रेस के ने जो खरीदना था उससे नौ फीसदी सस्ता खरीदा। एक बार नहीं अनेक बार समझाया। दूसरी बात, ऑफसेट पार्टनर कौन हो, ऐसी 900 कंपनियां हैं, ये डसॉल्ट तय करता है कि वो किसको ऑफसेट पार्टनर बनाए। आपने सिर्फ अनिल अंबानी का नाम लिया, ये डसॉल्ट ने तय किया, हमने नहीं तय किया। तीसरी बात, आप पूरे देश को गुमराह कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि HAL के पास काम नहीं है, तनख्वाह नहीं है। अच्छा है, मेरे पास अगर पूरा निशांत जी पढ़ने की इजाज़त दे तो मैं पूरा पढ़ दूं।
जी।
ऐसे आपने अपने स्क्रीन पर भी इसको दिखाया जो निर्मला जी के ट्वीट से वो सारा के उनके पास करीब एक लाख करोड़ का काम है।
थोड़ा सा संक्षेप में बता दीजिए सर।
और मैं मानता हूं कि HAL हमारी प्रतिष्ठित एजेंसी है।
नहीं सर, एक मिनट।
आपने जब आप सत्ता में थे तो आपको देश को जवाब देना है कि आपने सत्ता में रहते हुए वायुसेना को कमज़ोर किया, आपने भारत की वायुसेना की ज़रूरत को न मानते हुए आपने विमान नहीं खरीदा।
हम्म हम्म।
आपने क्या वजह है कि यूरो फाइटर की मदद करना चाह रहे थे क्या आप? क्यों राफेल डील को आगे नहीं बढ़ा रहे थे? और अगर आज आप विपक्ष में हैं तो विपक्ष, विपक्ष में रहते हुए भी आप यही काम कर रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद दिल्ली से अपने सेंट्रल ऑफिस से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये पूछा था कि माननीय राहुल जी बता दें कि उनका, उनकी जानकारी, उनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है। क्या आपको यूरो कॉप्टर, यूरो फाइटर आपको इंफॉर्मेशन क्या दे रहा है? किस विदेशी एजेंसियां आपको कागज़ दे रही हैं? कौन है, कि सोर्स क्या बताएंगे आप? आपके पास कोई सोर्स नहीं है। सिर्फ आपने तय कर लिया है कि किसी भी शर्त पर भारत के वायुसेना को मजबूत नहीं होने देना, किसी भी शर्त पर राफेल नहीं आने देना, किसी भी शर्त पर पाकिस्तान और चीन की नींद नहीं उड़ने देना। आपने साफ बात, दो बात राफेल पर तो सुप्रीम कोर्ट ने आपको बता दिया।